नमस्कार, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पिचीतरा संसार में मज़ेदार तथ्य अक्सर हमें अचम्भित कर देते हैं और अक्सर सर्वोत्तम संभव तरीके से मनोरंजन करते हैं ये इतिहास, विज्ञान और पॉप संस्कृती की दुनिया से ज्ञान के असामान्य और अप्रत्याशित अंश हैं जो प्रसन्न करेंगे और हमें आश्चर्य चकित कर देंगे यहां कुछ मजेदार और आश्चर्य जनक तत्य हैं जो आपको एक ही समय में रोमान्चित और आश्चर्य चकित कर देंगे गर्म पानी ठंडे पानी की तुलना में तेजी से बर्फ में बदल जाना एक अवलोकन किया गया जिसमें एक तरल आमतोर पर पानी जो शुरू में गर्म होता है अन्य तरल की तुलना में तेजी से जम सकता है जो समान परिस्थितियों में ठंडा होता है मोना लिसा की कोई भौहें नहीं है लोग हमेशा आश्चर्य करते हैं कि मोना लिसा की भौहें क्यों नहीं है ये रहस्य सुलज गया है इसके लिए पासकल कोटे नामक इंजीनियर को धन्यवाद जब दाविंची ने मोना लिसा को चित्रित किया था तो उन्होंने वास्तव में उसकी भौहों को चित्रित किया था, लेकिन समय के साथ सफाई के कारण, ये भौहें इस हद तक खिस गई, कि आज यह दिखाई नहीं देती है, शरीर में सबसे मजबूत मानसपेशी जीब है, हमें आपको यह बताना होगा कि जीब शरीर की सबसे म जबूत मानसपेशी मैसिटर है, जो जबडे को उपर उठाने के लिए जिम्मेदार होती है, चीन्टियां बारह घंटे की अवधि में लगभग आठ मिनट तक आराम करती है, हाँ, आश्चर्य की बात है न, लेकिन उस तरह से नहीं जिस तरह हम नींद की व्याख्या करते ह जेम्स और कोटेल में शोद किया है, जिससे पता चलता है कि चीन्टियों के आराम की अवधि का एक चक्रिय पैटर्न होता है, जहां प्रत्य एक घोंसला सामुहिक रूप से आराम करता है, जो बारह घंटे की अवधि में लगभग आठ मिनट तक रहता है कोका कोला मूलता हरा था, यह पूरी तरह से एक मिथक है क्योंकि 1836 में अपने आविशकार के बाद से कोका कोला का रंग शुरू से ही एक जैसा रहा है बेहतर सपश्टी करण के लिए आपको 1836 में अटलांटा के जॉन एस पेम बर्टन की कोका कोला कहानी पढ़ने का प्रयास करना चाहिए दुनिया में सबसे आम नाम मुहम्मद है कोलंबिया इंसाइकलोपीडिया 2000 के छठे संसकरण के अनुसार मुहम्मद अपनी विविधताओं सहित दुनिया में सबसे आम नाम है दुनिया में 150 मिलियन से अधिक पुरुष और लड़के मुहम्मद नाम रखते हैं जो इसे दुनिया में सबसे लोकप्रिय नाम बनाता है जब चंद्रमा ठीक सिर पर होगा तो आपका वजन थोड़ा कम होगा चॉकलेट कुत्तों को मार सकती है क्योंकि इसमें थ्योब्रोमाइन होता है जो उनके हृदय और तंत्र का तंत्र को प्रभावित करता है जोस्तें मर्दों की अपेक्षा दो गुने बार पलकें जपकती है यह शुद्ध मिथक है दोनों लिंगों में पलक जपकने की दर काफी हद तक समाल है वैज्यानिकों ने सुझाव दिया है कि पलकें जपकाने के बीच का अंतराल लगभग 2-10 सेकंड है इसलिए एक औसत व्यक्ती प्रती मिनट लगभग 10 बार पलकें जपकता है एक और दिल्चस्प तत्य ये है कि अगर हमारी आँखें किसी एक चीज़ पर केंद्रित होती हैं तो हम कम बार पलकें जपकाते हैं उदाहरण के लिए जब आप पढ़ते हैं तो आप प्रती मिनट केवल 3 बार पलकें जपकाते हैं क्योंकि पढ़ते समय आप बहुत केंद्रित होते हैं यदि आप बहुत जोर से छीखते हैं तो आपकी पसली तूट सकती है यदि आप छीख को दबाने की कोशिश करते हैं तो आपके सिर या गर्दन में रक्त वाहिका फट सकती है और आपकी मृत्यू हो सकती है हाँ यदि आप छीख के दबाव को रोकते हैं तो इससे कान के परदे फट सकते हैं गले में जलन हो सकती है और सबसे खराब स्थिती में आपके मस्तिष्ट या आँखों में रक्त वाहिकाएं फट सकती है मगर मच्छ अपनी जीब बाहर नहीं निकाल सकता मगर मच्छों में एक जिल्ली होती है जो उनकी जीब को उनके मुह की छट पर रखती है ताकि वह हिले नहीं BBC के अनुसार इससे उनके लिए इसे अपने संकीन मुह से बाहर चिपकाना लगभग असंभव हो जाता है एक घोंगा तीन साल तक सो सकता है घोंगे को जीवित रहने के लिए नमी की आवश्यक्ता होती है इसलिए यदि अत्यधिक मौसम हो तो वे तीन साल तक सो सकते हैं यह बताया गया है कि भुगोल के आधार पर गर्म जलवायू से बचने के लिए घोंगे अकसर हाइबरनेट में चले जाते हैं इस ये तीन साल तक सो सकता है इसी तरह का विडियो देखने के लिए सब्सक्राइब किजिए इस चैनल को साथ ही विडियो को ए लाइक और शेर करना न भुले मिलते हैं अगले एक और मज़ेदार विडियो में